हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे Ilkovic Equation के बारे में। ये जो टॉपिक है वो Polarography में आता है। B.Pharm 1st sem pharmaceutical analysis का लास्ट चैप्टर जो Polarography है उसमें ये टॉपिक आता है, ठीक है। लास्ट वीडियो में हमने देखा था प्रिंसिपल ऑफ Polarography, ठीक है। उस उस वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। और सारे जो एनालिसिस के चैप्टर है उसकी प्लेलिस्ट बनी हुई है, तो आप प्लेलिस्ट में जाके सारे वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। तो आज का हमारा टॉपिक है Ilkovic Equation. तो हमको पोलरोग्राफिक मेजरमेंट हम अगर हमको करने हैं तो हम इस इक्वेशन का यूज़ करके पोलरोग्राफिक मेजरमेंट कर सकते हैं। ये जो इक्वेशन है वो क्या, क्या शो करता है, एक रिलेशनशिप शो करता है diffusion current and concentration of the non polarizable electrode, ठीक है। इन दोनों के बीच में जो रिलेशनशिप है ये एक्सप्लेन करता है Ilkovic Equation, ठीक है। तो जैसे कि हमने लास्ट वीडियो में देखा था कि हमारे जो ग्राफ है पोलरोग्राम, उसमें अगर हमको डिफ्यूजन कलर पता रहता है, ठीक है, अगर हमको डिफ्यूजन कलर पता रहता है तो डिफ्यूजन कलर की हेल्प से हम किसी भी इलेक्ट्रोलाइट सोल्यूशन का कंसंट्रेशन मेजर कर सकते हैं। तो यही चीज़ यहाँ पे आ रही है कि यही एक रिलेशनशिप दिखा रहा है। ये जो इक्वेशन है वो रिलेशनशिप कौन सी दिखा रहा है कि diffusion current and concentration of the non polarizable electrode means के एनोड, ठीक है। तो इन दोनों के बीच में रिलेशनशिप दिखा रहा है। अगर हमको आईडी मीन्स के डिफ्यूजन करंट की वैल्यू पता होती है तो हम किसी भी इलेक्ट्रोलाइट सोल्यूशन का कंसंट्रेशन मेजर कर सकते हैं, ठीक है। तो ये इक्वेशन क्या शो करता है, relationship between diffusion current means ID and concentration of the non polarizable electrode means anode. तो जैसे कि हमको ये रिलेशनशिप से अगर हमको आईडी पता रहता है, नॉन होता है हमारे लिए, तो हम किसी भी इलेक्ट्रोलाइट सोल्यूशन का कंसंट्रेशन मेजर कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आता है ये है Ilkovic Equation, ठीक है। तो ये जो इक्वेशन है इसी को हम बोलते हैं कि Polarography measurement के लिए हम जो इक्वेशन का यूज़ करते हैं ये Ilkovic Equation यही है, ठीक है। तो यहाँ पे देखते हैं कि आईडी मीन्स डिफ्यूजन करंट जो हम माइक्रो एम्पियर में लेंगे, 607 फैराडे कांस्टेंट है। N means number of electron require for reaction के लिए हमको कितने नंबर्स के इलेक्ट्रॉन रिक्वायर रहते हैं, इन्वॉल्व होते हैं, वो आएगा हमारा N। D means diffusion coefficient जो C M square second minus में आएगा, ठीक है। M means weight of the mercury flowing by capillary, ठीक है। और टी मीन्स ड्रॉप टाइम और इन सेकंड में आएगा, और सी मीन्स कंसंट्रेशन, ठीक है। तो ये जो इक्वेशन में लिखिए वो सारे पॉइंट यहाँ पे हमने शो किए कि कौन कौन सा पॉइंट क्या क्या लिखना है, ठीक है। तो ID means diffusion current, 607 constant है, N means number of electron required for reaction, D means diffusion coefficient, M means weight of the mercury flowing via capillary, और टी रहेगा हमारा ड्रॉप टाइम और सी रहेगा कंसंट्रेशन।
जो Ilkovic Equation है वो ड्रॉप टाइम की जो रेंज आती है टू से एट सेकंड, ठीक है, उसके लिए ये हमको अच्छा अगर जितना हमारा अच्छा Ilkovic Equation का रीडिंग है उस उतना ही हमारा जो ड्रॉप टाइम है वो विद इन रेंज आएगा और उसकी रेंज क्या होनी चाहिए टू से एट सेकंड, ठीक है। और ये टू से एट सेकंड अगर हमको ये ड्रॉप टाइम लाना है तो हमको दो एडजस्टमेंट, क्रिटिकल एडजस्टमेंट है वो करने पड़ेंगे, तभी हमारा जो ड्रॉप टाइम है वो टू से एट सेकंड आएगा, ठीक है। तो दो हमको कौन से जो क्रिटिकल एडजस्टमेंट है वो करने पड़ेंगे। एक तो है लेंथ ऑफ कैपिलरी और दूसरा है कि हमको मर्क्यूरी प्रेशर ऐसे मैनेज करना है कि हमारा ड्रॉप टाइम जो है वो विद इन रेंज आए टू टू एट सेकंड, ठीक है। तो यहाँ पे दो एडजस्टमेंट आपको करने पड़ेंगे जिसकी हेल्प से आप जो ड्रॉप टाइम है ये दो से एट सेकंड तक ला सकते हैं। तो पहला है लेंथ ऑफ कैपिलरी और सेकंड है हमारा प्रेशर हमको मैनेज करना है कि जिसकी हेल्प से हम हमारा जो ड्रॉप टाइम है वो विद इन रेंज आ जाए, ठीक है। नोट्स आपको वीडियो के अंत में मिल जाएगी, तो आप एक बार वीडियो अंत तक जरूर देखें।